नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Haryana में पंचायत और निकाय चुनाव को लेकर बड़ा अपडेट, मुख्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने दी ये जानकारी। Haryana में पंचायत चुनाव को लेकर Haryana के मुख्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने बताया कि पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट से पंचायत चुनाव को लेकर अनुमति मिल गई है, लेकिन सरकार की ओर से अभी तक उनके पास चिट्ठी नहीं पहुँची है। सरकार की चिट्ठी का इंतजार है। जैसे ही सरकार की ओर से उन्हें पत्र प्राप्त होगा, वैसे ही रोल रिवीजन कार्यक्रम शुरू कर दिया जाएगा। इस कार्य में दो महीने का समय लगेगा। इस कार्य के बाद एक महीने के अंदर अंदर पंचायती चुनाव करवा दिए जाएंगे। नगर निकाय चुनाव के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि मंगलवार को पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट में इस मामले की तारीख निर्धारित है। अगर न्यायालय से निकाय चुनाव को लेकर भी अनुमति मिल जाती है तो तत्काल कार्यक्रम जारी करके एक महीने में चुनाव करवा दिए जाएंगे। यह सवाल पूछे जाने पर कि पहले नगर पालिका के चुनाव होंगे या फिर पंचायत के, इस पर उन्होंने कहा कि न्यायालय का निर्णय आने के बाद ही इस बारे में कुछ कहा जा सकता है। राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने कहा कि वोटर लिस्ट अपडेट करने में पैंतालीस से साठ दिन का समय लगता है। मौसम अपडेट, Haryana और दिल्ली में सारे रिकॉर्ड तोड़ रहा बढ़ता टेम्परेचर, आईएमडी ने जारी किया यह अलर्ट। देश के मैदानी राज्यों विशेषकर राजस्थान, Haryana व एनसीआर दिल्ली में प्रचंड गर्मी अपनी सभा पर है। साथ ही तापमान में जबरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। इसके अलावा भीषण आग उगलती गर्म हवाएं और लू के थपेड़ों से आमजन त्रस्त है। पाकिस्तान के चोलिस्तान मरुस्थल और राजस्थान के थार मरुस्थल से पश्चिमी हवाओं का सीधा रुख मैदानी इलाकों की तरफ होने से राजस्थान, Haryana व एनसीआर दिल्ली में गर्मी बढ़ रही है। Haryana के पश्चिमी दक्षिणी जिलों सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, चरखी दादरी आदि में उमस और पसीने वाली गर्मी से लोग परेशान हैं, जबकि उत्तरी जिलों अंबाला, पंचकुला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल में गर्मी का कम प्रभाव है। आने वाले चार से पांच दिनों तक अधिकतर स्थानों पर अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी के साथ प्रचंड गंभीर हीट वेव और लू चलने के आसार बन रहे हैं। साथ ही साथ शाम बीच के समय तीव्र गति की धूल भरी हवाएं चलने का भी संभावना बन रही है। भारतीय मौसम विभाग ने इन जिलों के लिए तेरह मई तक ऑरेंज अलर्ट और शेष Haryana के अधिकतर स्थानों के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें कि ऑरेंज अलर्ट का मतलब है कि यहाँ पर तापमान पैंतालीस से छियालीस डिग्री सेल्सियस होगा और तेज गर्म हवाएं चलेंगी। यदि इस दौरान बिना सतर्कता बरते घर से बाहर निकले तो बीमार पड़ सकते हैं। Haryana विधानसभा में किए जाएंगे कई बदलाव, अब सत्र पूरी तरह से होंगे पेपरलेस। Haryana विधानसभा को पेपरलेस करने की प्रक्रिया तेज हो गई है। सदन में वायरिंग का काम शुरू हो गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम की खरीद प्रक्रिया का जायजा लेने के लिए विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने सोमवार को प्रदेश सरकार के सूचना एवं तकनीकी विभाग, वित्त, पीडब्ल्यूडी, हार्टोन, वास्तुकार, बीएसएनएल, एनआईसी और निक्सी के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में विधानसभा के डिजिटलाइजेशन प्रोजेक्ट की अब तक की प्रगति का जायजा लिया गया। अधिकारियों ने बताया कि विधानसभा भवन में केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्रालय की ओर से प्रशिक्षण कार्य शुरू हो चुका है। विधानसभा अध्यक्ष ने हिदायत दी कि जल्द ही विधायकों और कर्मचारियों के लिए विशेष प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए। उन्होंने सत्र की कार्रवाई के दौरान प्रश्नकाल व विधायकों के प्रस्तुत करने इत्यादि तकनीक की बारीकियों को समझने का आह्वान किया। अधिकारियों ने अगले एक सप्ताह में यह कार्य पूरा करने का आश्वासन दिया है। अधिकारियों ने कहा कि पंद्रह जून से पहले डिजिटलाइजेशन का कार्य पूरा कर लिया जाएगा। विधानसभा अध्यक्ष ने बताया कि आने वाला सत्र पूरी तरह से पेपरलेस होगा।
अंबाला में अटल कैंसर केयर सेंटर के उद्घाटन पर स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने दिल खोलकर अपनी बात रखी। उन्होंने कहा कि अंबाला छावनी में 2000 करोड़ की विकास योजनाओं पर काम चल रहा है। अटल कैंसर केयर सेंटर भी उनमें से एक है। विज ने कहा कि उन्होंने कभी अपना धर्म नहीं छोड़ा। नड्डा के सामने तत्कालीन सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के एक किस्से का जिक्र करते हुए कहा कि एक बार दिल की बीमारी के कारण वे पीजीआई में भर्ती हो गए। तत्कालीन मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा उनसे मिलने आए। हुड्डा ने मुझसे पूछा, क्या हाल है विज? तब मैंने कहा कि मैं तो ठीक हूँ, परंतु मेरे शहर के लोग ठीक नहीं है। तब मैंने हुड्डा से कहा कि वहाँ एक अस्पताल बना दो, वो केवल एक रेफरल सेंटर बनकर रह गया है। उस समय हुड्डा ने कहा कि बना दूंगा, लेकिन शर्त है कि आप विधानसभा में या फिर बाहर मेरे खिलाफ बोलना बंद कर दो। विज ने कहा कि तब मैंने हुड्डा को कहा था कि काम करना आपका धर्म है, कमियां गिनाना मेरा धर्म है। विज अपना धर्म नहीं छोड़ता। ईश्वर की करनी हुई और पार्टी की सरकार बनी और मुझे स्वास्थ्य मंत्री बना दिया गया। यहाँ एक्सरे मशीन तक नहीं थी, अब MRI, CT scan, cath lab और डायलिसिस सेंटर जैसी अत्याधुनिक सुविधाओं का लाभ मरीजों को मिल रहा है। यहाँ पर पहले ओपीडी एक सौ बावन थी, जो बढ़कर 2500 से ज्यादा हो गई है। Haryana के राखीगढ़ी में हड़प्पाकालीन महिलाओं के दो कंकाल मिले, डीएनए से खुलेंगे कई राज। विश्व के मानचित्र पर अंकित हिसार के राखीगढ़ी में इन दिनों खुदाई का कार्य जारी है। खुदाई के दौरान टीला नंबर सात से दो कंकाल मिले हैं। ये दोनों ही कंकाल महिलाओं के हैं। इन कंकालों के डीएनए सैंपल लिए गए हैं, जिनकी रिपोर्ट छह महीने से लेकर एक साल के बीच आएगी। पिछली बार हुई खुदाई में इसी टीले पर करीब साठ कंकाल पाए गए थे, जिनमें से केवल एक कंकाल का ही डीएनए हो पाया था और उससे साबित हुआ था कि यह कंकाल करीब साढ़े चार हजार साल पुराना है। कंकालों के सिर की तरफ काफी मात्रा में मिट्टी के अलग अलग बर्तन रखे हुए मिले हैं। कुछ गहने और शंख की चूड़ियां भी उनके हाथों में पाई गई है। गहनों में बीड्स का उपयोग हुआ है। एक कंकाल के साथ तांबे का छोटा दर्पण मिला है। यह दोनों कंकाल हड़प्पाकालीन सभ्यता के माने जा रहे हैं। दिल्ली के तिहाड़ जेल में जल्द ही पहलवानी करते नजर आएंगे कैदी। गौरतलब है कि तिहाड़ जेल नंबर दो में 20 ऐसे कैदी बंद हैं जिन्हें पहलवानी की ट्रेनिंग दी जाएगी। ओलंपिक में पदक जीतने वाले स्टार पहलवान सुशील कुमार इन कैदियों को कुश्ती से जुड़े दांव पे सिखा रहे हैं। बता दें कि सुशील कुमार को कुश्ती में शानदार प्रदर्शन के लिए विश्व भर में जाना जाता है। वहीं तिहाड़ जेल के सूत्रों से मिली खबर की माने तो बताया गया है कि जेल में मौजूद कई कैदी हैं जो सुशील कुमार से पहलवानी के गुर सीखना चाहते हैं, जिसके बाद जेल प्रशासन ने फैसला लिया कि सुशील इन सभी कैदियों को ट्रेनिंग देंगे। कई कैदी तो पहलवानी सीखने के लिए खुद अपना नाम आगे भेज रहे हैं, जिसके बाद अब सीखने वालों की संख्या बढ़कर बीस हो गई है। जेल अधिकारी ने आगे बताया कि सुशील कुमार सुबह साढ़े सात बजे से लेकर नौ बजे तक और शाम को साढ़े चार से लेकर छह बजे तक कैदियों को कुश्ती के गुर सिखाएंगे। ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार पहलवान सागर धनखड़ हत्याकांड के आरोप की वजह से जेल में बंद हैं। गौरतलब है कि सागर धनखड़ की हत्या चार मई साल दो हजार इक्कीस को दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में हुई थी। इस मामले में सुशील कुमार का हाथ बताया जा रहा था, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने उन्हें तेईस मई को गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया था।
Haryana को सौगात, अंबाला में उत्तर भारत का सबसे आधुनिक अटल कैंसर केयर सेंटर जनता को समर्पित, मिलेंगी ये सुविधाएँ। Haryana में आमजन को बेहतरीन स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध करवाने के लिए अंबाला छावनी में अटल कैंसर केयर केंद्र को जनता को समर्पित कर दिया है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल और राज्यसभा सांसद एवं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सोमवार को इसका उद्घाटन किया। इस अवसर पर Haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज, सांसद रतनलाल कटारिया और अन्य कैबिनेट मंत्री व अधिकारी उपस्थित रहे। इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं राज्यसभा सांसद जेपी नड्डा ने कहा कि Haryana में एम्स खोला जाएगा, जिसका शिलान्यास जल्द ही प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा करवाया जाएगा। नड्डा ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल और स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज की कार्य प्रणाली की प्रशंसा करते हुए कहा कि आज उनके प्रयासों की बदौलत ही Haryana में उत्तर भारत का सबसे बड़ा केयर सेंटर बनकर तैयार हुआ है। उन्होंने कहा कि बहत्तर करोड़ ग्यारह लाख रुपए की लागत से बने इस केयर सेंटर में Haryana ने ही पड़ोसी राज्यों जैसे पंजाब, हिमाचल और उत्तराखंड आदि के कैंसर रोगियों को भी सुलभ, सस्ती और व्यापक उपचार मिलने की सहायता मिलेगी। इस सेंटर में मेडिकली सर्जरी और रेडिएशन के मार्फत लोगों का इलाज किया जाएगा, अर्थात यहाँ पर कैंसर से लड़ने की संपूर्ण व्यवस्था होगी। उन्होंने कहा कि देश का सबसे बड़ा कैंसर सेंटर 2035 करोड़ रुपए की लागत से Haryana के झज्जर में खोला गया है, जहां पर 710 बेड की व्यवस्था है। अब Haryana में कैंसर, थैलेसीमिया और हीमोफीलिया मरीजों को मिलेगी ढाई हजार रुपए पेंशन। अंबाला में अटल कैंसर केयर केंद्र के उद्घाटन अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में सीएम मनोहर लाल खट्टर ने घोषणा की कि स्टेज थ्री और फोर के कैंसर मरीजों को Haryana सरकार द्वारा ढाई हजार रुपए प्रति माह पेंशन दी जाएगी। इसके साथ ही थैलेसीमिया और हीमोफीलिया के मरीजों के लिए भी पेंशन की व्यवस्था की गई है। सरकार द्वारा एड्स के रोगियों को पहले ही पेंशन दी जा रही है। इस मौके पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि आज का यह अवसर गौरव का दिन है कि स्वास्थ्य की दृष्टि से इतनी बड़ी सौगात राज्य को मिली है। उन्होंने कहा कि इस अस्पताल में आधुनिक तकनीक से कैंसर मरीजों का इलाज होगा। माजरा में प्रस्तावित एम्स के लिए जिला प्रशासन की ओर से बार बार आश्वासन दिया जा रहा है कि किसानों की जमीन का मुआवजा देकर उसे सरकार के नाम कराने की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। एम्स संघर्ष समिति एक बार फिर से आंदोलन शुरू करने के लिए अल्टीमेटम दे चुकी है। एम्स निर्माण समिति भूमि अधिग्रहण की सभी औपचारिकताएं पूरी करने के बाद दस्तावेज प्रशासन को सौंप चुकी है। इसी सप्ताह जमीनों की रजिस्ट्री कराने के दावे अधिकारियों से लेकर मंत्रियों तक की ओर से किए जा रहे थे, लेकिन अभी यह कार्य इतना आसान नजर नहीं आ रहा है। पहले पास हो चुके जमीन के नक्शे पर राजस्व विभाग की ओर से एक नया डंगा लगाते हुए जमीन के साथ उस जमीन के टुकड़े को जोड़ने की भी शर्त रख दी है जो सरकारी पोर्टल पर चढ़ाया ही नहीं गया था। जमीन अधिग्रहण से पहले यह मामला राजनीति की भेंट चढ़ता नजर आ रहा है। एम्स संघर्ष समिति की गत सप्ताह प्रधान श्वेता सिंह की अध्यक्षता में हुई बैठक में कहा गया था कि एम्स के नाम पर क्षेत्र के लोगों को बरगलाया जा रहा है। अगर किसानों को मुआवजा देने की प्रक्रिया 10 मई तक शुरू नहीं की गई तो संघर्ष समिति एक बार फिर डीसी से मिलने के बाद अपना आंदोलन शुरू कर देगी।
स्वच्छ भारत मिशन के तहत सरकार ने घर घर शौचालय बनवाने के लिए अभियान चलाया था। इस अभियान के तहत अधिकतर लोगों ने अपने घरों में शौचालय बनवाने तथा उसे उपयोग में लाने की मुहिम में खुलकर भागीदारी की थी। सरकार ने एक बार फिर उन व्यक्तियों या परिवारों को शौचालय बनवाने के लिए मौका दिया है, जिनके घरों में किसी कारणवश शौचालय नहीं बन पाया था। जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इन शौचालयों के निर्माण के लिए बारह हजार रूपए दिए जा रहे हैं। इस योजना का लाभ लेने के लिए जरूरतमंद व्यक्ति ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लाभार्थी के बैंक खाते में सीधे बारह हजार रूपए की प्रोत्साहन राशि जारी कर दी जाएगी। 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव में इस पार्टी के साथ गठबंधन करेगी जजपा, दुष्यंत चौटाला ने किया बड़ा खुलासा। Haryana के उप मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी Haryana सरकार के गठबंधन के साथ ही दुष्यंत चौटाला रविवार को मीडिया से रूबरू हुए। दुष्यंत चौटाला ने भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन को लेकर तमाम सवालों के जवाब बेहद ही कूटनीतिक ढंग से दिए हैं। साथ ही भाजपा के साथ लंबे चलने की रणनीति का इशारा किसी सियासी दिग्गज की तरह सवालों के जवाब में कर गए। दुष्यंत ने मजाकिया लहजे में यह भी कहा कि मेरी वजह से कुछ लोगों का बीपी बढ़ा रहता है और मैं पूरी तरह से फिटनेस पर ध्यान दे रहा हूं। इन सभी बातों को साफ करते हुए Haryana के उप मुख्यमंत्री और जननायक जनता पार्टी के नेता दुष्यंत चौटाला ने कहा कि जब हम भारतीय जनता पार्टी के साथ ढाई साल पहले गठबंधन में शामिल हुए थे, तब कुछ लोगों को गलतफहमी घर कर गई थी। उनका दावा था कि यह सरकार एक से तीन महीने में गिर जाएगी, लेकिन ढाई साल निकल गए। इसी प्रकार से हमारा गठबंधन आगे भी काम करता रहेगा। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि Haryana में आगे भी भाजपा के साथ मिलकर चलेंगे और पंचायत के साथ साथ निकाय चुनाव को लेकर पार्टी संगठन व भाजपा के बीच कोई किसी प्रकार का संशय नहीं है और न ही पहले कभी रहा है। सरकार की सहयोगी पार्टी जजपा ने साफ कर दिया है कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव और Haryana विधानसभा चुनाव भी भाजपा के साथ ही मिलकर लड़े जाएंगे। झज्जर कॉलेज में आई भर्ती, जल्द भेजें आवेदन। आरडी कॉलेज झज्जर में टीचिंग व नॉन टीचिंग स्टाफ के अनेक पदों पर भर्तियां करने के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इच्छुक उम्मीदवार इन पदों के लिए अपने आवेदन भेज सकते हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां रेगुलर आधार पर की जाएंगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह अपने आवेदन ऑफलाइन माध्यम से भेज सकते हैं। उम्मीदवार अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेज सकते हैं या फिर स्वयं जाकर कॉलेज में भी जमा करवा सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि अठारह मई दो हजार बाईस है। लाइब्रेरियन या असिस्टेंट लाइब्रेरियन के इन पदों पर आवेदन भेजने के लिए उम्मीदवार स्नातक पास होने चाहिए। वहीं स्टोर कीपर के लिए बारहवीं पास होने चाहिए व साथ ही एक साल का कार्य अनुभव भी होना चाहिए। वहीं लैब असिस्टेंट के लिए आवेदक दसवीं पास होने चाहिए तथा निम्न पदों पर कार्य का तीन साल का कार्य अनुभव भी होना चाहिए। वहीं ऑफिस अकाउंटेंट व सह असिस्टेंट स्नातक पास व क्लर्क के पदों पर पांच साल का कार्य अनुभव होना चाहिए। वहीं लैब अटेंडेंट या सपोर्ट स्टाफ या सहायक के पदों के लिए आवेदन भेजने वाले उम्मीदवार दसवीं पास होने चाहिए। Haryana में कोरोना एक्टिव केस दो हज़ार छह सौ सतहत्तर, पिछले 24 घंटे में 513 नए केस मिले, रिकवरी रेट पहुंचा अट्ठानवे दशमलव छह छह प्रतिशत। Haryana में पिछले 24 घंटे में कोरोना के केस 513 मिले हैं, वहीं तीन सौ सतासी लोग ठीक हुए। प्रदेश में कोरोना के कुल दस हजार तीन सौ बहत्तर सैंपल लिए गए हैं। हालांकि सीएम ने बीस हजार सैंपल लेने के आदेश दिए हुए थे, परंतु पिछले आठ दिनों में एक भी दिन में पंद्रह हजार सैंपल नहीं लिए गए। Haryana में कोरोना के एक्टिव मरीजों का आंकड़ा दो हजार छह सौ सतहत्तर पहुंच चुका है। सबसे ज्यादा एक्टिव मरीज गुरुग्राम में तीन सौ नब्बे और फरीदाबाद में तिरानवे मरीज मिले हैं। वहीं प्रदेश में कोरोना के रिकवरी रेट अट्ठानवे दशमलव छह छह प्रतिशत पहुंच गई है।
ओडिशा के भद्रक में तेज बारिश शुरू, मौसम विभाग ने पश्चिम बंगाल में लोगों को सुरक्षित जगह जाने को कहा। बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करने के बाद साइक्लोन आसानी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। ओडिशा के भद्रक में तेज बारिश शुरू हो गई है। इससे होने वाली किसी भी मुश्किल से निपटने के लिए टीम भद्रक पहुंच गई है। यहाँ से ग्यारह मछुआरों को रेस्क्यू किया गया है। बंगाल में उत्तर चौबीस परगना, कोलकाता और सुंदरबन के इलाके में बारिश हो रही है। बंगाल में सभी छोटी उड़ानों को रद्द कर दिया गया है। भारतीय मौसम विभाग यानी आईएमडी ने ओडिशा, बंगाल और आंध्र प्रदेश में तूफानी बारिश का अलर्ट जारी किया है। आईएमडी ने लोगों से कहा है कि वे किसी सुरक्षित जगह शरण लें। आज ओडिशा के तटीय इलाकों में भारी बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग ने कहा है कि आसानी तूफान का असर नॉर्थ इंडिया में नहीं होगा। तूफान की वजह से 12 मई को पूर्वी पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, बांका, किशनगंज, भागलपुर सहित 15 जिलों में हल्की बारिश के आसार हैं। आईएमडी के अनुसार जिस रफ्तार से तूफान ने बंगाल की खाड़ी में प्रवेश किया, ऐसे में 10 मई को बंगाल और ओडिशा में 125 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। इस दौरान तूफानी बारिश भी होगी। चक्रवाती तूफान आसानी का असर ओडिशा के अलावा बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, आंध्र प्रदेश समेत कई राज्यों में देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग ने इन राज्यों के लिए बारिश का येलो अलर्ट जारी कर दिया है। हफ्ते के पहले कारोबारी दिन यानी सोमवार को भारतीय शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिली। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बीएसई का सेंसेक्स तीन सौ चौसठ दशमलव नौ एक पॉइंट की गिरावट के साथ चौवन हजार चार सौ सत्तर दशमलव छह सात पर बंद हुआ। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एनएसई की निफ्टी में भी एक सौ नौ दशमलव चार शून्य पॉइंट की गिरावट देखने को मिली। ये सोलह हजार तीन सौ एक दशमलव आठ पांच पर बंद हुआ। सबसे ज्यादा गिरावट बैंक, मेटल, मीडिया और एफएमसीजी सेक्टरों में देखने को मिली। वहीं दूसरी तरफ डॉलर के मुकाबले रुपया रिकॉर्ड निचले स्तर पर पहुंच गया है। रुपया साठ पैसे कमजोर होकर सतहत्तर दशमलव पांच शून्य पर बंद हुआ। पिछले दो कारोबारी सत्रों में रुपया डॉलर के मुकाबले 115 पैसे टूट चुका है। मजबूत अमेरिकी डॉलर, कमजोर एशियाई करेंसीज, तेल की कीमतों समेत अन्य चीजों की महंगाई रुपया में कमजोरी के कारण है। आने वाले दिनों में रुपया कमजोर होकर उन्यासी तक पहुंच सकता है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।